राहूल गांधी प्रदेश कॉंग्रेस मुख्याले दिल्ली में बात कर रहा है मीडिया से एक बार आपको लेकी चलते हैं राहूल गांधी क्या करें जो हमारे कॉंग्रेस पार्टी के कार्य करता, कैंडिडेस जो लड़े, पूरा दम लगाके दिल से लड़े, उनका मैं दिल से धन्यवाद करना चाहता हूँ हमारी लड़ाई, विचारधारागी लड़ाई है, दो अलग-अलग सोच है एक नरेंदर मोदी जी बीजेपी की सोच है, दूसरी कॉंग्रेस पार्टी की सोच है दो अलग विजिन्स हैं, मगर हमें ये मानना पड़ेगा कि इस चुनाव में नरेंदर मोदी जी और बीजेपी जीते हैं तो मैं उनको बहुत-बहुत बदाई देता हूँ आपके कोई सवाल हों? That I will, that we will have a meeting of the working committee and they will decide that there Can you, can you, you know you can't continue to do this That you can leave between me and the working committee if possible Mr. Fookan from the Hindu Can you, can you sir let him ask, there is somebody who's already asking व्रिक्ली तेजु इंवा वैंके फिंगत मैं। सताय के ओंगा हैं। that Narendra Modi is going to be the Prime Minister. And as an Indian person, I fully respect that. Aarun Singh. देखिए आज ही चुनाओ खतम हुआ है. आज ही रिजल्ट आया है. तो मैं इस पे आज टिपनी नहीं देना चाहता हूँ. मैं सिर्फ Prime Minister को बदाई देना चाहता हूँ. और ये कहना चाहता हूँ कि हमारी जो लड़ाई है वो विचारधारा की लड़ाई है. और मैं जो हमारे Congress Party के कारे करता है जो हमारे leaders हैं जो जीते हैं, जो हारे हैं उनसे कहना चाहता हूँ. गबराने की कोई जरूरत नहीं है. डरों मत. एक साथ हम लड़के अपनी विचारधारा को जिताएंगे. बिल्कुल कोई confidence नहीं को ना आपको. और हम जानते हैं कि इस देश में बहुत सारे लोग हैं जो कॉंग्रेस पार्टी की विचारधारों को मानते हैं जो कॉंग्रेस पार्टी में बिल्यूब करते हैं और हम उनको बताना चाहते हैं घबराओं मत. लास्ट क्वेस्टिन भीया. आदिश. अम लोग को पर से मूँ पे माइक भी डाले हैं. 100% जिम्मदार kids भाले हैं अमेथी अमेथी के नतीजे पर कि अमेथी के नतीजे पर मैं कहना चाहूंगा कि स्मिति उरानी जी जीती है उनको मैं बदा यद्क हाता हूं अमेथी के जंतों ने अपना decision लिया है मैं उस decision का respect करता हूं यह लोक्तनतर हैं और मैं चाहूंगा कि स्मृती इरानी जी प्यार से अमीठी की देखबाल करें, जो भरोसा अमीठी की जनता ने उनमें रखा है, उसको वो पूरा करें और मैं अब अंत करना चाहता हूँ, देखिए, बहुत लंबा कैम्पेन था और उसमें मैंने एक लाइन रखी थी, मेरी लाइन थी, कि मेरे उपर जो भी गलत शब प्रयोग किये जाए, मेरे को जो भी गाली लगाई जाए, जो भी किया जाए, मैं प्यार से रिस्पॉंड करूँगा, और मैं वो कहना चाहता हूँ, चाहे कुछ भी हो जाए, कुछ भी हो जाए, मैं सिरफ वापिस प्यार से ब देखिए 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 आज मैं उसके बारे में बोलना नहीं जाता हूँ बहुत बाद में बहुत समय है आज मैं मैं कंक्लूड करना चाहता हूँ अब सबसे पहले आप सबको भी मैं धन्यवाद देना चाहता हूँ आपको भी मैं धन्यवाद कहना चाहता हूँ कि आप इस देख के प्रेस हो आपने चुनाव में काम किया आपने अपनी पूजिशन रखी इसके लिए भी आपका मैं बहुत बहुत धन्यवाद करना चाहता हूँ अब यह मुझे निकलना है तैंक यू सो मच बहुत बहुत शु सद्धान मंद्री नरेंद्र मोधी को बधाई दी है शुपकामनाय दी है और अपने कार्यकरताओं से कहा है कि आपको घबराना नहीं है अपने आत्मिश्वास को बनाए रखना है हम एक बार फिर मिलके खड़े होंगे